जो माँ सरस्वती को गाली दे रहे हैं, समझ लीजिए अपनी माँ को ही गाली दे रहे हैं वो, अपने परिवार को गाली दे रहे हैं वो। जो माँ सरस्वती को आदर सम्मान नहीं कर सकते हैं, वो घर में भी तो ऐसे करते होंगे, अपने परिवार के बीच में भी तो ऐसे ही करते होंगे। और ऐसे आदमी को तत्काल जो संवैधानिक पद पर ये बैठे हुए हैं, इनको बर्खास्त करना चाहिए, इनको मुखिया को। और अगर बर्खास्त नहीं,
नमस्कार, मैं मनीष और आप देख रहे हैं Media Darshan. इन दिनों हिंदू देवी देवताओं पर विवादित बयान का एक प्रचलन सा चल गया है। कभी डॉक्टर चंद्रशेखर जो शिक्षा मंत्री हैं उनके द्वारा विवादित बयान दिया जाता है, तो कभी रोहतास के विधायक फतेह बहादुर के द्वारा जो है मां सरस्वती तो मां दुर्गा को लेकर के आपत्तिजनक बयान दिया जाता है। इसी मुद्दे पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं हम पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता राकेश रंजन जी। राकेश जी, कभी डॉक्टर चंद्रशेखर जी जो शिक्षा मंत्री हैं वो विवादित बयान देते हैं देवी देवताओं के लेकर के, आज फिर से फतेह बहादुर ने मां सरस्वती को चरित्रहीन कहा है, क्या कहेंगे आप?
देखिए, ऐसे लोग जो इस तरीके का बयान देते हैं, हम समझते हैं कि उनके पास ज्ञान की कमी है और उनका संस्कार बताता है कि वो कहाँ से संस्कार लिए हैं। समझने का प्रयास कीजिएगा मेरी बातों को। जो माँ सरस्वती को गाली दे रहे हैं, समझ लीजिए अपनी माँ को ही गाली दे रहे हैं वो, अपने परिवार को गाली दे रहे हैं वो। जो माँ सरस्वती को आदर सम्मान नहीं कर सकते हैं, वो घर में भी तो ऐसे करते होंगे, अपने परिवार के बीच में भी तो ऐसे ही करते होंगे। तो एक तो सबसे पहले मैं कहना चाहूँगा कि इस तरीके का बयान अगर देते हैं तो उनको इस तरीके का बयान से उनको बचना चाहिए। और ख़ास करके मैं उनके मुखिया से भी कहना चाहूँगा, आदरणीय उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जी से कहना चाहूँगा कि भाई ऐसे विधायक पर क्यों नहीं लगान आप लगाते हैं? ये पूर्व में भी माँ दुर्गा को गाली दे चुके हैं। तो कहीं ना कहीं इनकी मानसिकता ये बताता है कि ये sanatandharma के साथ में खिलवाड़ कर रहे हैं, हिंदुओं के धर्म के साथ में खिलवाड़ कर रहे हैं, sanatandharma को ख़त्म करना चाहते हैं। और ऐसे आदमी को तत्काल जो संवैधानिक पद पर ये बैठे हुए हैं, इनको बर्खास्त करना चाहिए, इनको मुखिया को। और अगर बर्खास्त नहीं करते हैं तो इनका हिसाब तो जनता लेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है।
अगर बात की जाए तो उन्होंने ये भी कहा है कि कबीर दास ने जो ग्रंथ लिखा उस ग्रंथ में सीधे तौर पे मेंशन है कि ब्रह्मा की पुत्री है सरस्वती और ब्रह्मा ने अपनी पुत्री से ही शादी किया है, तो ये चरित्रहीनता ही तो दर्शाता है। तो जो कबीर ने लिखा है उसी को तो उन्होंने बताया, फिर वो गलत कैसे हैं, संस्कारहीन कैसे हो गए जो आप कह रहे हैं?
तो क्या वो दिखाए हैं, जारी किए हैं वो चीज़? अरे भाई, औपचारिक रूप बोलने से पहले जो उन्होंने बयान दिया, उस बयान का प्रमाण उन्होंने कहीं जारी किया है, कहीं दिखाया है मीडिया में? अरे भाई, हम बोल देंगे कुछ भी, ये गलत है, ये जो आपने इन्वेंशन किया ये गलत है, तो मेरे साथ प्रमाण होना ना चाहिए। बिना प्रमाण का कोई बात अगर बोल रहे हैं तो या उस आदमी पागल है, हम तो यही ना बोलेंगे कि अरे भाई साहब आप समझिए, हम बोल रहे हैं कि ई बराबर एम सी स्क्वायर नहीं होता है।
यानी आप पागल करा रहे हैं उनको।
साइंटिस्ट ने जो किया ई बराबर एम सी स्क्वायर नहीं होता है, हम बोल रहे हैं और हम सिद्ध नहीं कर पाए। इसका मतलब क्या हुआ, हमारे पास ज्ञान की कमी है, हमको जानकारी नहीं है, या तो ज्ञान की कमी है या तो हम कहीं मेंटल अवस्था में हैं। तो अगर ऐसा बयान दे रहे हैं तो उनको बयान देने के पहले उस चीज़ को उनको डिस्क्लोज करना चाहिए, उस चीज़ को उनको मीडिया में देना चाहिए, उस चीज़ को उनको चैनल के माध्यम से बताना चाहिए कि हाँ ये मेरे साथ प्रमाण है, तब नहीं मानेगा जी। और आप अगर ऐसा बोलते आ रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये आपका, आप भी मेंटल डिरेल हो चुके हैं, मानसिक स्थिति आपकी ठीक नहीं है, आप डॉक्टर के पास हैं दिखाने के लिए। और हम तो फिर उनके मुखिया से बोल रहे हैं कि भाई साहब ऐसे व्यक्ति को आप इस तरीके के पद पर रखे हुए हैं, इनको आप बर्खास्त कीजिए। ये पूर्व में भी माँ दुर्गा को गाली दे चुके हैं, तो कहीं ना कहीं इनका एजेंडा चल रहा है पीछे से कि हमको sanatandharma को लेकर के बात करनी है और उसको ख़त्म करनी है या हिंदुओं को गाली देना है। हालांकि वो भी तो हिंदू हैं, फिर भी हिंदू को गाली दे रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये बैकडोर से आए हुए हैं।
अभी कल ललन सिंह ने जेडीयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे दिया। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार दूसरी बार राष्ट्रीय अध्यक्ष बने। क्या लगता है कि आरसीपी सिंह के तरह ही ललन सिंह का भी हाल होने वाला है? क्या लगता है आपको?
देखिए, जो भी ये आप मनीष जी, ये विटनेस है, जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो भी बने हैं, ये शुरू से उठा लीजिए तो इसका ये इतिहास गवाह है कि उनको बेइज्जती करके निकाला गया है। और कहीं ना कहीं आप शुरू से देखिए, चाहे वो आरसीपी सिंह की बात हो या शरद यादव की बात हो या जॉर्ज फर्नांडिस की बात हो, आप तमाम लोगों ऐसे लोग को देखिए तो आपको उदाहरण मिल जाएगा।
जहाँ तक बात रहा ललन सिंह जी का, तो ये तो पार्टी को तोड़ रहे थे। पार्टी में इनकी तानाशाह रवैया चल रहा था। उनके आप उनके वर्कर से ही पूछिए, वर्कर से नहीं मिलते थे। इवन विधायक को वैल्यू नहीं देते थे, कुछ भी बात करने को टेढ़े मुँह चले जाते थे। तो इनकी जो मानसिकता थी कहीं ना कहीं पार्टी को बर्बाद करने की थी। और बात भी तो बहुत सारी चीज़ें सामने आ ही रही थी कि भाई ये सेटिंग कर रहे थे अपने उप मुख्यमंत्री बनने का और तेजस्वी जी को मुख्यमंत्री बनाने का। ये बात का भनक जो है हमारे मुख्यमंत्री जी को लग गया। उनको लगा कि अगर हम पार्टी को अभी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष इनको नहीं हटाते हैं तो कहीं ना कहीं हमारी पार्टी बहुत बड़े पार्टी को बहुत लॉस सहना पड़ेगा और पार्टी जो है रसातल में चली जाएगी। तो आनन फानन में उन्होंने डिसीजन लिया और ये उनका पार्टी का डिसीजन है, उनको लेना ही चाहिए।
क्या लगता है कि बीजेपी के साथ जाएंगे या नहीं जाएंगे, एनडीए के साथ मिलेंगे नीतीश जी या नहीं मिलेंगे?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि हमारे नेता जो हमारे गृह मंत्री जी हैं और प्रधानमंत्री जी हैं और हमारे नेता भी सब बोल चुके हैं ऑलरेडी कि इनकी वापसी बिल्कुल एकदम नहीं होनी चाहिए भाजपा में। एनडीए में तो वापसी है ही नहीं, इनके लिए कहीं कोई जगह नहीं है। और अगर ऐसा कोई डिसीजन होता है तो हम तो एक छोटे से वर्कर हैं, हमारी क्या उसमें भागीदारी हो सकती है। बड़े लोग अपना डिसीजन लेंगे, उसमें हम बोलने के लिए उसमें नहीं है।
ये थे हमारे साथ हम पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता राकेश रंजन, जिन्होंने सीधे तौर पे कहा कि फतेह बहादुर के द्वारा जो बयान दिया गया है ये काफी दुर्भाग्यपूर्ण है।